यूक्रेन में जब जंग छिड़ी तब तेलंगाना की विश्णू वर्धन राओ वहाँ एम बीबीस की पढ़ाई कर रहे थे हालात खराब होते देख वो भारत तो आपसा गए लेकिन उनका पाल तो कुत्ता लियो वहीं पर शूट किया लेकिन अब यूनिवर्सिटी के एक प्रफेसर और पत्रकार पूर्णम जोशी की मदद से विश्णू और लियो एक पर फिर साथ है बीबी सित्य लगू सर्वेस की सहयोगी सुरेखाबूरी और संगीतम प्रभाकर की ये रिपोर्ट विश्णू और लियो दोनों के चहरे पर खुशी साफ देखी जा सकती है खुशी फिर से गले लगने की जिसकी उमीद शायद इन दोनों ने ही खो दी थी विश्णू ने लियो को यूकरेन में गोद लिया था साल 2018 में मैं MBBS का कोर्स करने यूकरेन गया था रविवार को हमारी चुट्टी होती थी हम लियो को किसी नदी के किनारे या पार्क में लेकर जाते थे वो मेरे साथ नदी में तैरता नदी में तैरते समय मैं मदद मांगता तो लियो पानी में कूट जाता हमने यूकरेन में लियो के साथ बहुत मज़े किये लियो ही हमारी खुशियों की वज़ा था लेकिन जब यूद छिड़ा तो रातो रात सब कुछ बदल गया पता नहीं होता था कि साइरन कब बच जाएगा हम कहीं भी हो वाश रूम में खाना खाते समय जैसे ही साइरन बचता हमें अपना बैग और पानी की बोतल लेकर सीधा बंकर की और दोड़ना पड़ता फिर मैंने लियो के साथ भारत आने का फैसला किया क्योंकि वहां रुकना खत्रे से खाली नहीं था हमने एक बस की विवस्था की मैं यूकरेन से लियो को साथ लाने के लिए परिशान था लेकिन यूकरेनी नागरिकों को भी अपने पालतू जानवरों के साथ सरहत पार करने की इजासत नहीं थी विश्णू अपने दोस्तों के साथ भारत लोटाए लेकिन लियो को साथ नहीं ला सके हमारे यूक्रेन वापस लोटने तक मेरी दोस्त निशा के फार्मोकॉलोजी शिक्षक ने लियो का ध्यान रखने का वादा किया इससे मुझे भरोसा मिला उन्हें अपने बच्चों को लेकर बंकर में जाना पड़ा वो लियो को भी साथ ले गई उन्होंने लियो का काफी अच्छे से ध्यान रखा पत्रकार पूनम जोशी की मदद से विश्णू लियो को देश वापस ला पाए पूनम से उनकी मुलाकात रोमानिया के बॉर्डर पर हुई थी जहां वो यूकरेन से लोट रहे भारतिये च्छात्रों पर रिपोर्टिंग कर रही थी साथ ही उन्हें प्रोफेसर शिवाचुक उलेना का भी साथ मिला बारतिये नागरिक उडियन मंत्री जुतिर अदेति सिंध्या ने मुझे भरूसा दिया था कि बिना किसी कागजी कारवाई के भी लियो को विबान में सफर करने की इजाज़त मिल जाएगी योद के बीच ये एक सुख़द लम्हा है मुझे उमीद है बहुत जल्द हम साथ होंगे और लियों से मिल सकेंगे